आप सभी को बहुत अच्छे से पता होगा, कनेक्टेड कार टेक्नोलॉजी सिर्फ महंगी गाड़ियों में मिलती है, वही बारह पंद्रह लाख से ऊपर वाले गाड़ियों में। लेकिन अगर यही टेक्नोलॉजी कुछ ही पैसों में उन सस्ते गाड़ियों में मिलने लगे जो इंडियन मार्केट में सबसे ज़्यादा बेची जाती हैं, तो कितना अच्छा और कन्वीनियंट होगा। उसी रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए जियो ने अपना नया ओ बी डी डिवाइस लॉन्च किया है, जिसका नाम जियो मोटिव है। ये है वो डिवाइस जो जियो वालों ने काफ़ी पहले मुझे भेजा था रिव्यू करने के लिए। इस बॉक्स को खोलते हैं तो इसमें सिर्फ एक ओ बी डी डिवाइस मिलता है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं है। अब इस डिवाइस को मैं अपने ओ बी डी पोर्ट में लगाता हूँ, स्टीयरिंग के जस्ट बगल में है। अब चलिए देखते हैं इस डिवाइस को कैसे एक्टिवेट करते हैं और इसके क्या क्या बेनिफिट्स हैं। सबसे पहले हम ऐप स्टोर या प्ले स्टोर में जाकर जियो थिंग्स का ये ऐप डाउनलोड करेंगे। इसके बाद हमें अपना मोबाइल नंबर डालना है जो जियो का ही होना चाहिए। इसके बाद आपके phone पे ओ टी पी आएगा, फिर आप इसको एक्टिवेट कर देंगे। अब इसके बाद ऐप में जो भी मैंडेटरी चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी, जैसे नाम और ईमेल वगैरह, वो आप डालकर इसे एक्टिवेट कर लीजिए। ये हो गया साइन up. अब ऐसा कुछ इंटरफेस खुलकर आता है जियो थिंग्स का। यहाँ पर आप my vehicle पर क्लिक करेंगे और नीचे कई सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। अगर आपको नहीं पता है कि आपके व्हीकल में ओ बी डी पोर्ट कहाँ पे है, तो यहाँ नीचे ओ बी डी पोर्ट लोकेटर पर क्लिक करके आप वो भी जान सकते हैं। व्हीकल का मेक यहाँ पर डालेंगे और मॉडल डालेंगे, आपको पता चल जाएगा कि आपकी गाड़ी में कहाँ कहाँ पर ओ बी डी पोर्ट है। फिर यहाँ से आप होम पर आएंगे, ऐड न्यू डिवाइस पर क्लिक करेंगे, जियो मोटिव का ऑप्शन यहाँ पर दिख जाएगा आपको। यहाँ पर दो ऑप्शंस हैं, I M I number डालने के लिए और क्यू आर कोड स्कैन करने के लिए। मैंने क्यू आर कोड को स्कैन किया है। क्यू आर कोड आपको बॉक्स में और डिवाइस में दोनों में ही मिल जाएगा। फिर यहाँ पर आकर आप व्हीकल का सारा डिटेल डाल देंगे, जैसे मैंने अभी रजिस्ट्रेशन नंबर डाला है, कार का डिटेल डाला है, कौन सा मॉडल है, मेक है या फिर कौन सा फ्यूल है। तो ये सारा प्रोसेस खत्म करने के बाद आप होम पर आ जाएंगे। इस डिवाइस को एक्टिवेट होने में करीब चार घंटे के आसपास लगते हैं। होम पर आने के बाद आप माई व्हीकल्स पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद आपको इसका सारा ही फीचर शो होने लगेगा। इसमें रियल टाइम व्हीकल ट्रैकिंग है, यानी आप अपने phone पर ही घर बैठे अपने गाड़ी को मॉनिटर कर सकते हैं कि ये कहाँ जा रही है। इसी के साथ इसमें जियो फेंसिंग भी है। इसमें आप सर्कुलर, रेक्टेंगुलर और पॉलीगोनल शेप में एक फेंस बना सकते हैं, जिसके बाहर अगर आपकी गाड़ी जाती है तो आपके phone पर तुरंत ही अलर्ट आ जाएगा। इसके अलावा इसमें टाइम फेंसिंग भी है। अगर आप इसमें एक ड्यूरेशन सेट कर देते हैं, उसके बाद अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट होती है या कुछ हरकत होती है उसमें, तो उस सिचुएशन में भी आपको अलर्ट आ जाएगा। व्हीकल हेल्थ पर क्लिक करते ही आपको कई सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी, जैसे बैटरी का पावर, कूलेंट का टेम्परेचर, इंजन लोड और एयर इनटेक टेम्परेचर। ये सारी चीजें ये ऐप रियल टाइम मॉनिटर करता रहता है और ये चीज़ आप इंजन स्टार्ट होने के बाद ही देख पाएंगे। लगभग पाँच या दस सेकंड बाद ये आपको शो होने लगेगी ऐप में। साथ में इसमें तीस दिन के नोटिफिकेशंस भी पड़े होंगे, जैसे गाड़ी कब ऑफ हुई, कब ऑन हुई, और ये सारी चीज़ें अलर्ट्स में शो होंगी। इसके अलावा इसी के साथ फॉल्ट्स भी है। अगर आपके गाड़ी में या फिर ड्राइविंग से रिलेटेड कोई इशू आता है तो वो फॉल्ट्स में शो हो जाएगा। अब इसी के नीचे फ्यूल लॉग्स है, जिसमें आप अपने फ्यूल का डेटा मेंशन कर सकते हैं, जैसे लीटर्स, पैसा, टाइम, डेट वगैरह। अब इसी के बगल आपको एक्सीडेंट का भी एक टैब मिल जाता है, जिसमें आप अपने एक्सीडेंट का डेटा भी अपडेट कर सकते हैं, ये किस जगह हुआ, किस टाइम पर हुआ, किस लोकेशन पर हुआ। इसी के साथ आप फोटोज भी इसमें ऐड कर सकते हैं।
अब इसके नीचे मेंटेनेंस लॉग है, इसमें भी आप वही सारी चीज़ें कर सकते हैं, सर्विस डेट कब है, कितने किलोमीटर ये चली, कौन से सर्विस स्टेशन में सर्विस कराना है वगैरह वगैरह। साथ ही में डॉक्यूमेंट्स में आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस, गाड़ी का नंबर, इंश्योरेंस पॉलिसी वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारे यूज़फुल फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे driver behaviour analysis, in car wifi. इसमें एक बार में आप आठ phone कनेक्ट कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें एंटी TOW अलर्ट भी है। मान लिया आपकी गाड़ी नो पार्किंग पे खड़ी है या कहीं भी ऐसी जगह खड़ी है जहाँ पे पुलिस वाले उसे TOW करके ले जाते हैं, तो जैसे ही वो TOW करने चलेंगे आपके पास नोटिफिकेशन या अलर्ट आ जाएगा, तो वहाँ पर भी ये काफ़ी यूज़फुल है। इसके अलावा इसमें एंटी थेफ्ट फीचर भी मिल जाता है। मान लीजिए कोई चोर आपकी गाड़ी चोरी करना चाहता है और गाड़ी में किसी भी तरह की अनयूजुअल एक्टिविटी होती है तो उस सिचुएशन में भी आपके पास अलर्ट आ जाएगा। इसी के साथ accident detection and S O S भी है। अनफॉर्चुनेटली आपका कभी एक्सीडेंट होता है तो उस सिचुएशन में भी ये एस ओ एस को नोटिफाई कर देगा। तो ओवरऑल ये बहुत ही बेस्ट और यूजफुल प्रोडक्ट है जो बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में है और ये कल ही लॉन्च हुआ है, तो ये बहुत ही जल्द मार्केट में अवेलेबल होगा और आप इसे खरीद पाएंगे।